नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
भंडारा जिले के ग्राम पंचायत चुनावों में किसी स्थानीय अपराधी के संबंध में प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले द्वारा किए गए वक्तव्य का संबंध सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जोड़कर भाजपा द्वारा की जा रही बयानबाजी के खिलाफ कांग्रेस भी मैदान में उतरी और तहसील थाने के समक्ष धरना देकर अनर्गल आरोप लगाने वाले भाजपा कार्यकर्ताओं के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के आदेशानुसार Nagpur शहर जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष व विधायक विकास ठाकरे के मार्गदर्शन में ब्लॉक अध्यक्ष मोतीराम मोहाड़ीकर, गोपाल पट्टम, शकील अहमद के नेतृत्व में उपरोक्त मुद्दे को लेकर गांधीबाग स्थित तहसील पुलिस स्टेशन के सामने धरना प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शनकारी कांग्रेस पदाधिकारियों के अनुसार प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले पर झूठा आरोप लगाकर कांग्रेस पार्टी को बदनाम करने का बहुत बड़ा षड्यंत्र भाजपा ने रचा है। भंडारा ग्राम पंचायत चुनाव में मतदाताओं ने भारतीय जनता पार्टी को नकार दिया है। भारतीय जनता पार्टी के ग्राम स्तरीय कार्यकर्ताओं ने ही गलत ढंग से पटोले के भाषण को प्रचार कर प्रधानमंत्री मोदी की गरिमा को धूमिल करने का काम किया है। इस धरने के पश्चात तहसील थाने के पुलिस इंस्पेक्टर को एक ज्ञापन सौंपा गया। लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल के तत्वावधान में मकर संक्रांति के पावन पर्व पर स्नेह मिलन का आयोजन मालगी नगर स्थित स्वतंत्र संग्राम सेनानी कॉलोनी में किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत मंगलाचरण से हुई। कार्यक्रम की अध्यक्षता वरिष्ठ नागरिक अनिल लिखितकर ने की। मंडल के अध्यक्ष रमेश जांगड़े एवं प्रभाकर सव्वालाखे प्रमुख अतिथि के रूप में उपस्थित थे। कार्यक्रम में उपस्थित सभी नागरिकों को तुलसी का पौधा, मास्क एवं तिल गुड़ देकर मकर संक्रांति का त्यौहार मनाया गया। कार्यक्रम का संचालन मंडल के सचिव एवं कार्यक्रम के संयोजक डॉक्टर दीपक शेंडेकर ने किया तथा आभार कैप्टन प्रभाकर विंचुरकर ने माना। कार्यक्रम की सफलता के लिए तुषार लिखितकर, पुष्पा टोंगे, पुष्पा विंचुरकर, शोभा भुजाड़े ने अथक प्रयास किए। कार्यक्रम में नामदेव शिंगने, दिलीप गायकवाड़, प्रभाकर पांढरे, किशोर कहाते, वासुदेव खड़से, भास्कर गावंडे, चंद्रकांत पोहाणे, रघुनाथ खापेकर, विनोद विंचुरकर, प्रमोद अंजनकर, भरत पटले, अरुण वानखेड़े, हेमराज मारसिंगे, नरेंद्र आंबोरे, ज्ञानेश्वर टोंगे, पद्माकर गोटे, सूर्यभान चरडे, सुभाष मराठे, विनोद चुरड़, लक्ष्मीकांत जुमड़े, सुमन टेंबरे, वनिता व्यवहारे, प्रभा ढोमने, चंदा डांगट, रमा रामटेके, विद्या डाबरे, शोभा कानफाड़े, भालचंद्र सबल, नाना निकम, झंझाल, आशा वानखेड़े, कल्पना घटाटे, पुष्पा कनोजे, पुष्पा गावंडे, वंदना गोटे, जीजा मदने, कमल मोंडे, दुर्गा भांगे, प्रभाकर बैतुले, विश्वनाथ मोहाड़ीकर, रामकृष्ण रेवतकर प्रमुखता से उपस्थित थे।
GH Raisoni college of commerce science and technology Nagpur के अलमनाई फोरम द्वारा हाल ही में बीबीए तथा बीसीए के विद्यार्थियों के लिए कॉफ़ी कप मीट का आयोजन किया गया था। इस मीट के लिए 2010 के शैक्षणिक सत्र की पूर्व छात्रा Amardeep Bhogal, tax manager PWC को आमंत्रित किया गया था। उन्होंने इस अवसर पर अपने अनुभव बांटे तथा टैक्स के बारे में जानकारी दी। उन्होंने व्यक्तिगत जीवन तथा व्यावसायिक जीवन में किस तरह संतुलन बनाए रखे, इस विषय पर भी उपस्थितों को मार्गदर्शन दिया। अलमनाई फोरम संयोजिका प्रोफेसर अरुमिता पावा, विद्यार्थी सांस्कृतिक कार्यक्रम अधिष्ठाता प्रोफेसर माधुरी बरुआ ने रायसोनी बिजनेस स्कूल की संचालिका डॉक्टर आरती देशपांडे तथा प्राचार्य जसविंदर कौर के मार्गदर्शन में इस कार्यक्रम की सफलता के लिए अथक परिश्रम किए। भारतीय जैन संगठन की महिला विंग और सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के संयुक्त तत्वावधान में आईएमए हॉल अंबाझरी रोड में फर्स्ट एंड अवेयरनेस प्रथमोपचार जागृति कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में डॉक्टर गौरव छाजेड़ ने विस्तार से मार्गदर्शन करते हुए कहा कि कार्डियोपल्मोनरी रिसक्सिटेशन सीपीआर सबसे महत्वपूर्ण है। यदि आपके सामने किसी व्यक्ति को हृदयाघात, कार्डियक अरेस्ट हो जाए तो सीपीआर देकर उसकी बचने की संभावना को बढ़ाया जा सकता है। इसके तहत डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ, पुलिस, व्यापारी, फ्रंटलाइन वर्कर, स्कूल कॉलेज छात्रों को प्रशिक्षित किया जा सकता है। इस कार्यक्रम में कोई इमरजेंसी हो तो सीपीआर कैसे देते हैं, इसका ज्ञान उन्होंने विस्तार से कराया। स्वास्थ्य सेवाओं को कॉल करने से पहले हमें क्या करना चाहिए, यह डॉक्टर गौरव छाजेड़ ने बहुत अच्छी तरीके से बताया। इस कार्यक्रम का संचालन दीपाली कोचर ने किया। इस कार्यक्रम की शुरुआत संगीता तातेड़, शीतल लालवानी, नमिता झाबड़ ने मंगलाचरण से शुरुआत की। महिला विंग की अध्यक्ष पूजा तातेड़ ने मेहमानों का स्वागत किया। भारतीय जैन संगठन मध्य Nagpur के अध्यक्ष आनंद ओसवाल ने डॉक्टर गौरव छाजेड़ का स्वागत किया। अतिथियों का परिचय डॉक्टर रितु जैन ने दिया। ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन व देवराव कुबड़े सेवा प्रतिष्ठान के संयुक्त तत्वावधान में हिवरा, हिवरी, चनोड़ा नान, सुकली, इंदापुर, मांडवा, नाल, बेसूर, चिखलपार, महागांव, सलेभट्टी में ग्रामीण जनता के लिए निशुल्क नेत्र जांच, निशुल्क चश्मा वितरण, निशुल्क मोतियाबिंदु शस्त्रक्रिया, निशुल्क जनरल जांच, निशुल्क दवाइयाँ, खून जांच एवं निशुल्क मास्क वाटप का शिविर का आयोजन किया गया। साथ ही वृक्षारोपण का कार्यक्रम प्राथमिक विद्यालय हिवरा, हिवरी में किया गया। राजमाता जीजाऊ की जयंती के अवसर पर ग्रामीण जनता के लिए शिविर का आयोजन किया गया। शिविर का लाभ 650 लोगों ने लिया। साथ ही ग्रामीण परिसर में 20 पौधों का वृक्षारोपण किया गया। 235 लोगों को चश्मे दिए गए। साथ ही बासठ लोगों के मोतियाबिंद की शस्त्रक्रिया महात्मे आई बैंक में किए जाएंगे। इस शिविर में आयुष्मान हॉस्पिटल के doctor B K Murali, doctor Abdul Khan, Swasthyam super speciality hospital की टीम, नेत्र चिकित्सक doctor Abhay Pathak, Indrajeet Bhojwani, pathologist Prashant Shakya, doctor Praveen Agarwal, doctor Pinky Shende ने सेवा दी। इस कार्यक्रम में देवराव प्रतिष्ठान के संस्थापक विलास कुबड़े, नितिन पथरीकर, सुभाष खोंडे, राम चौहान, डॉक्टर सुनील देशपांडे, काले, आशुतोष मुंडला, एजी इंफ्रा इन्वेरो के शशांक चौबे का सराहनीय कार्य रहा। संत रविदास समाज भवन बनाने की चर्मकार समाज की मांग को लेकर समाजसेवी श्याम सोनेकर की पहल पर विधायक विकास ठाकरे ने पांढराबोड़ी हिलटॉप टेकड़ी पर नए सिरे से संत रविदास समाज भवन बनेगा ऐसी घोषणा की। वही हिलटॉप टेकड़ी पर सैकड़ों कार्यकर्ताओं के व चर्मकार बंधुओं की उपस्थिति में प्रस्तावित भवन का भूमि पूजन किया गया। इस मौके पर कार्यक्रम की अध्यक्षता कवि व दलित मित्र तन्हा नागपुरी ने की और उन्होंने भी संत रविदास समाज भवन बनाकर देने के लिए विधायक विकास ठाकरे का अभिनंदन किया। इस मौके पर ठाकरे ने सभी समाज के प्रति निष्ठावान रहने की बात कही और पश्चिम Nagpur के विकास में सहभागिता दर्शाई तथा तन्हा नागपुरी के कार्यों का अभिनंदन किया। अंत में कार्यक्रम में सहयोग देने हेतु विकास ठाकरे का सभी की ओर से आभार श्याम सोनेकर ने माना। इस मौके पर सर्वश्री संजय सरायकर, भाऊराव तांडेकर, खेमचंद पटले, पूर्व पार्षद पद्मा उइके, राजू मोहबे, राजू सोनेकर, अजय हट्टेवार, संजय बड़खाने, मोहन सोनबरसे, हरिचंद्र वाघमारे, मनोहर तांडेकर, सुरेश वाघमारे, राज सोनेकर, शुभम वाघाड़े, आतिश शेवते, अजय साखरे, पापा ठाकुर, सुरेश सिरसवान, बंडूभाऊ शरणागत, गौरव चौहान, निखिल धांडे, सत्यम सोंडगीर आदि कार्यकर्ता एवं पदाधिकारीगण उपस्थित थे। वर्षों से नेताओं व शासन प्रशासन से की जाने वाली समाज भवन की मांग अखंड डहरवाल कलार समाज बहुउद्देशीय संस्था के माध्यम से उत्तर Nagpur के पूर्व विधायक डॉक्टर मिलिंद माने, पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा, नगर सेविका सुषमा चौधरी, मंगलवारी जोन सभापति प्रमीला मथरानी, कर आकारणी सभापति महेंद्र धनविजय व समाज के सहयोग से अल्पकाल में पूरी हुई है। डॉक्टर मिलिंद माने, वीरेंद्र कुकरेजा, सुषमा चौधरी, प्रमीला मथरानी, महेंद्र धनविजय, स्नेहल बिहारे व समाज के प्रमुख अतिथियों की उपस्थिति में राजराजेश्वर सहस्त्र बाहु भवन का उद्घाटन किया गया। भगवान गणेश, भारत माता व राजराजेश्वर सहस्त्र बाहु की प्रतिमा पर माल्यार्पण से कार्यक्रम की शुरुआत की गई। समिति के पदाधिकारियों द्वारा अतिथियों का स्वागत किया गया। संस्था के अध्यक्ष शैलेंद्र कुमार बिटले व कोषाध्यक्ष शेखर डहरवाल ने अपने संबोधन में इस संकल्प को पूरा करने वालों का सहयोग के लिए उनका आभार व्यक्त किया। निकट भविष्य में भवन का आकार बढ़ेगा, बच्चों के शिक्षण के लिए ई लाइब्रेरी बनाई जाएगी, इलाज के लिए बाहर से आने वाले गरीब समाज बंधुओं के ठहरने के लिए व्यवस्था की जाने के साथ साथ कंपाउंड वॉल का भी निर्माण किया जाएगा। इस भवन के माध्यम से आत्मनिर्भर समाज का निर्माण होगा। मोहतरा मनोहर श्री जैन चैरिटेबल ट्रस्ट द्वारा संचालित मनोहर श्री जैन धर्मार्थ दवाखाना मिनीमाता नगर में कोरोना के दूसरे डोज के बाद तीसरा बूस्टर डोज निःशुल्क देना शुरू किया है, जिसमें कई लोगों ने लाभ लिया है। Bharatiya Janata party national council committee के सदस्य सुभाष कोटेचा ने बूस्टर डोज लेने के पश्चात अस्पताल के अध्यक्ष दिनेश बेताला एवं सचिव संजय कोठारी का सुव्यवस्था के लिए आभार व्यक्त किया। भविष्य में भी इसी प्रकार के जन उपयोगी कार्य आपकी संस्था के द्वारा होती रहे, ऐसी कामना की। अस्पताल में अन्य भी बहुत सारी सुविधाएं उपलब्ध है, जिसके बारे में जानकारी संजय कोठारी ने दी तथा सभी से निवेदन किया कि 60 वर्ष से ज़्यादा की उम्र वाले तथा फ्रंटलाइन वर्कर्स जिन्होंने 9 महीने पूर्व वैक्सीन का दूसरा डोज पूर्ण किया है, ऐसे लोगों को निःशुल्क बूस्टर डोज संस्था द्वारा दिया जा रहा है। इस स्कीम का सभी नागरिकों ने लाभ लेना चाहिए। महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री और एनसीपी नेता अनिल देशमुख की मुश्किलें कम होती हुई नजर नहीं आ रही है। मुंबई के विशेष न्यायालय ने मंगलवार को उन्हें झटका दिया है। उनकी डिफॉल्ट जमानत याचिका को स्पेशल कोर्ट ने ठुकरा दिया है। न्यायालय ने देशमुख को मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमवीर सिंह द्वारा लगाए गए वसूली के आरोप पर जमानत नहीं दी है। प्रवर्तन निदेशालय ने अनिल देशमुख को इस मामले में 2 नवंबर 2021 को गिरफ्तार किया था। ईडी का आरोप है कि बर्खास्त पुलिस अधिकारी सचिन वाजे द्वारा दिसंबर 2020 से मार्च 2021 के बीच जो बार मालिकों से वसूली की गई थी, वो सचिन वाजे ने अनिल देशमुख तक पहुंचाई थी। अनिल देशमुख ने फिर उस पैसे का इस्तेमाल अपने व्यवसाय में किया। स्पेशल कोर्ट के जज आर एन रोकड़े ने अनिल देशमुख की डिफॉल्ट बेल पर सुनवाई की और उन्हें जमानत देने से मना कर दिया। ईडी द्वारा लगाए गए आरोपों पर समय रहते जवाब न देने की वजह से कोर्ट ने देशमुख की जमानत याचिका को नामंजूर कर दिया। बेल के लिए की गई अपील में अनिल देशमुख ने अपनी याचिका में कहा था कि उन्हें जुडिशियल कस्टडी में भेजे जाने के बाद उन्होंने क्रिमिनल प्रोसीजर के मुताबिक 60 दिनों का समय पूरा कर लिया है। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पाचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। नए साल का पर्व मकर संक्रांति मनाने के लिए है है क्षत्रिय कलचुरी सभा सखियों ने किटी पार्टी में हल्दी कुमकुम का आयोजन किया, जिसमें लाल पीला परिधान में सभी का उत्साह देखते ही बनता था। एक मिनट मनोरंजन गेम और विशेष संक्रांति हाउजी खिलाई गई। अध्यक्ष सुचित्रा नशीने ने सभी को शुभकामनाएं दी। समापन संक्रांति वाण और स्पीच देकर किया गया। सुचित्रा नशीने के सिविल लाइन स्थित निवास में कार्यक्रम हुआ।
रेखा पशीने, विभा तराटे, वर्षा पशीने, राखी पशीने, नताशा उजवने, रश्मि पशीने, पिंकी उजवने, चित्रा मोहबे, टीना थराटे, नेहा मोहबे, शोभा मोहबे, पल्लवी खुबेले, रचना नशीने, भारती शीतल नशीने, ज्योति पशीने और रेखा पशीने ने आभार माना। देश की शिक्षा व्यवस्था का पूरा ढांचा कई संवैधानिक सिद्धांतों और मूल्यों का उल्लंघन करके या फिर उनकी भ्रामक व्याख्या करके ही तैयार हुआ है। या यूँ कहे कि समूची शिक्षा व्यवस्था पचासी फीसदी से ज़्यादा आबादी के सरोकारों और सपनों के मुताबिक कभी बनाई ही नहीं गई। इसलिए आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के बच्चे कक्षा एक में दाखिला तो ले लेते हैं, पर उनमें से बमुश्किल दस फीसदी ही बारहवीं कक्षा पार करते हैं। बाकी को उसके पहले ही शिक्षा से बेदखल कर दिया जाता है, यानी नब्बे फीसदी को आज तक उच्च शिक्षा में जाने का मौका ही नहीं मिलता। सरकार ने 2009 में शिक्षा का अधिकार अर्थात आरटीई अधिनियम पारित किया, मगर हकीकत वास्तविकता से कोसों दूर है। गत बारह वर्षों के दौरान शिक्षा अधिकार के नाम पर बने इस अधिनियम का जमकर चीरहरण हुआ है। कई कागजातों में फर्जीवाड़ा तो कई झूठ का सहारा, जिनको हक दिलाने के लिए यह कानून बनाए गए वह हाशिए पर ही पड़े रहे और सेनमार फायदा उठाते रहे। एक नहीं सैकड़ों मामले छानबीन में सामने आए हैं। इसे देशव्यापी शिक्षा घोटाला कहने में कोई गुरेज नहीं होना चाहिए। अकेले Nagpur की बात करें तो आरटीई प्रवेश प्रक्रिया हमेशा विविध कारणों से विवादों में रही। शहर कांग्रेस के युवा नेता रवि पौनीकर के नेतृत्व में निवासी उपजिलाधिकारी विजया बनकर के जरिए मुख्यमंत्री के नाम दिव्यांग बांधव की समस्या हेतु निवेदन दिया गया। रवि पौनीकर ने बताया कि महाराष्ट्र की राजनीति में दिव्यांग बांधव अग्रसर है और लगभग सभी पक्ष में कार्यरत है। 2011 की जनगणना में महाराष्ट्र में लगभग 30 लाख दिव्यांग है। राज्य की लोकसंख्या के अनुसार महाराष्ट्र में दिव्यांग बांधव दो दशमलव छह तीन प्रतिशत है, पर आज दिव्यांग बांधव का आंकड़ा लगभग चार प्रतिशत तक पहुंच गया है। उद्योग, सामाजिक, शैक्षणिक और सभी क्षेत्र में दिव्यांग युवक और युवतियां आगे है। इस निवेदन के जरिए मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से स्थानीय निकाय संस्था में दिव्यांग युवक व युवतियों को तीन प्रतिशत आरक्षण मिले या फिर विधान परिषद, जिला परिषद, महानगर पालिका, नगर परिषद और सभी संस्थाओं में मनोनीत सदस्य किया जाए ताकि दिव्यांग बांधव की योजना और विकास का प्रारूप तैयार हो सके। इस आवेदन को सौंपते समय सर्वश्री भूषण ढोले, संजय नंदनकर, इमरान अली, शैलेश उज्जैनकर, राजेश धापोड़कर, अविनाश जाम्बुलकर, सुधाकर सोनकुसरे, सागर चांदेकर और सभी व्यापारी उपस्थित थे। नगर की सुप्रसिद्ध सामाजिक तथा सांस्कृतिक संस्था ज्येष्ठ मित्र मंडल की ओर से जरूरतमंद लोगों में कंबल वितरण का कार्यक्रम जरीपटका स्थित मंडल कार्यालय में किया गया। प्रस्तावना मंडल अध्यक्ष अर्जुनदास आहूजा ने रखते हुए कहा कि यह कंबल मंडल के सदस्य प्रकाश मोटवानी व मित्र परिवार के सहयोग से प्राप्त हुए।
मंडल अध्यक्ष आहूजा द्वारा सहयोगकर्ताओं का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि प्रतिवर्ष यह उपक्रम जारी रहेगा, जिससे इस कपकपाती ठंड से गरीब व्यक्तियों को राहत मिल सके। भविष्य में भी समाज हित में कार्य शुरू रहेंगे। कार्यक्रम का संचालन मंडल की महिला प्रमुख संगीता दलवानी ने किया। मंडल अध्यक्ष अर्जुन दास आहूजा, उपाध्यक्ष मनोहरलाल आहूजा, सचिव रमेश लाल आसवानी, सहसचिव रमेश सचदेव, कोषाध्यक्ष अशोक कुमार गांधी, सभासद लक्ष्मण पेशवानी, महिला प्रमुख संगीता दलवानी के हस्ते कंबलों का वितरण करके किया गया। आभार रमेश सचदेव ने व्यक्त किया। जेसीआई Nagpur मेट्रो के सामाजिक कार्य को सराहते हुए जेसीआई इंडिया द्वारा समाज के लिए महिला आर्थिक, सामाजिक कौशल्य विद्यार्थी के विकास के लिए प्रशिक्षण की सराहना करते हुए दो राष्ट्रीय पुरस्कार से जेसीआई Nagpur मेट्रो के अध्यक्ष जेसी एचजीएफ लोकेश नंदेड़कर को सम्मानित किया गया। वर्ष भर सहयोग करने के लिए JFM Anand Sharma, HGF Usha Nandedkar, JC Vaishali Verma, JC Lakisha Kundan, JC Niteli Tegde, JC Vijay Kumar, JC Aarti, HGF Preeti Pradhan, PR Bhoskar, JC Sumit Mahore, JC Suvarna Manekar, JC Swati Panne ने अभिनंदन किया। दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय के वाणिज्य विभाग, राष्ट्रीय सेवा योजना एवं एडवाइजर ऑर्गेनाइजेशन के समन्वय में सोमवार को धन जागरूकता कार्यक्रम इस विषय पर ऑनलाइन वेबिनार आयोजित किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार ने की। मान्यवरों द्वारा इस बात पर जोर दिया गया कि अधिक कमाई करना आवश्यक नहीं है, बल्कि अपने निवेश की योजना बनानी चाहिए और उसी के अनुसार खर्च करना चाहिए। कार्यक्रम के समन्वयक कुणाल जोशी ने बचत और निवेश के उद्देश्यों के लिए विभिन्न उपाय बताए और बताया कि कैसे कोई अपना भविष्य आर्थिक रूप से सुरक्षित कर सकता है। Equity, mutual fund, real estate, commodity कुछ ऐसे तरीके हैं जहां कोई निवेश कर सकता है। कार्यक्रम का संचालन डॉक्टर तनुजा राजपूत ने किया एवं धन्यवाद जया गंगवानी ने किया। कार्यक्रम की रूपरेखा इंदु ममतानी एवं निधि ने की थी। कार्यक्रम में एक सौ पंचानवे छात्रों ने पंजीकरण किया। मकर संक्रांति पर्व के अवसर पर शहर में बड़ी संख्या में पतंग उड़ाई जाती है। इस बीच शहर में पेड़ों, इमारतों, बिजली के खंभों और बिजली की लाइनों पर मांझा फंसे हुए अवस्था में पाया जाता है। यह मांझा पक्षियों के साथ साथ मनुष्य के लिए भी खतरनाक साबित हो सकता है। इसलिए Nagpur महानगर पालिका के ठोस कचरा प्रबंधन विभाग ने शहर के नागरिकों के साथ साथ तमाम एनजीओ से अपील की है कि इस तरह से फंसे मांझा को निकालने के लिए वे Nagpur महानगर पालिका का सहयोग करें। पतंग उड़ाने के लिए नायलॉन मंजे का बड़े पैमाने पर उपयोग किया जाता है। नायलॉन मंजा बेहद खतरनाक हो सकता है और जानवरों के साथ साथ इंसानों को भी नुकसान पहुंचा सकता है। इस कार्य में मनपा ने शहर के तमाम एनजीओ एवं नागरिकों को भाग लेकर सहयोग करने का आह्वान किया है। शहर में कहीं भी नायलॉन मंजा मिलने पर मनपा के संबंधित जोनल कार्यालय में संपर्क करें और टोल फ्री नंबर पर कॉल करें। इस आशय का आह्वान ठोस कचरा प्रबंधन विभाग के अध्यक्ष ने किया है।
हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में दुनिया के सबसे बड़े कोविड टीकाकरण अभियान की एक साल की सालगिरह हुई है। पिछले एक साल में प्रौद्योगिकी पर ध्यान केंद्रित किया जा रहा है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि रोजगार, शिक्षा और आजीविका के सभी साधन निर्बाध रहे। भाजपा विधायक प्रवीण दटके और जिलाध्यक्ष अरविंद गजभिये ने पत्रकार सम्मेलन बुलाकर मोदी सरकार को कोरोना के खिलाफ लड़ाई में उपलब्धि के लिए बधाई दी। उन्होंने आरोप लगाया कि एक तरफ जहां उच्चतम सुरक्षा उपाय अपनाते हुए केंद्र सरकार सभी प्रकार की सेवाओं को सामान्य तरीके से बहाल करने की पूरी कोशिश कर रहा है, वहीं महाराष्ट्र सरकार एक बार फिर सभी व्यावसायिक गतिविधियों को बंद करवाने की फिराक में है और राज्य को अस्थिरता की ओर ले जा रहा है। पिछले साल 16 जनवरी 2021 को मनीष कुमार नाम के 34 वर्षीय सफाई कर्मी को वैक्सीन की पहली डोज दी गई थी। इस अभियान के अंतर्गत 14 जनवरी 2022 तक एक सौ छप्पन करोड़ टीकाकरण डोज पूरे किए जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि देश में प्रतिदिन औसतन 43 लाख लोगों को वैक्सीन लगाने का दुनिया का सबसे तेज अभियान मोदी सरकार के कारण लागू हो सका है। कोरोना काल में शहर के नगर सेवकों को अपने वार्डों में चेंबरों एवं सीवर लाइनों के रखरखाव एवं मरम्मत का कार्य न कर पाने से नागरिकों को काफ़ी परेशानी उठानी पड़ रही है। इसलिए इन कार्यों को प्राथमिकता दी जाए और लंबित कार्यों को तत्काल पूरा किया जाए, इस आशय के विचार नगर रचना विभाग समिति के अध्यक्ष राजेंद्र सोनकुसरे ने व्यक्त किए। हाल ही में नगर रचना विभाग की विशेष समिति की एक बैठक आयोजित की गई थी। बैठक में अध्यक्ष राजेंद्र सोनकुसरे के साथ साथ कई मनपा अधिकारी उपस्थित थे। कार्यपालक अभियंता मनोज तालेवार ने शहर में चल रहे कार्यों की जानकारी दी। नाग नदी पुनर्वास परियोजना के तहत शहर में उत्तर, मध्य और दक्षिण सीवरेज जोन के तहत सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट और सीवर लाइन पर काम किया जाएगा। इसका डिजाइन तैयार किया जा चुका है। शहर में सीवर लाइन व चेंबर मेंटेनेंस व मरम्मत का काम चल रहा है। उन्होंने बताया कि वार्ड 34 में इकसठ लाख रुपए का प्रस्ताव तैयार किया जा चुका है। राजेंद्र सोनकुसरे ने शहर के कई हिस्सों में जर्जर ट्रंक लाइनों को बदलने के लिए ट्रंक लाइन का अलग से प्रस्ताव शासन को भेजने के निर्देश दिए। Nagpur महानगर पालिका की ओर से मंगलवार को आठ प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई की गई और अस्सी हजार रुपये जुर्माना वसूल किया गया। एनडीएस दस्ते ने धरमपेठ जोन के अंतर्गत अचीवर्स एकेडमी, झांसी रानी चौक, सीताबर्डी और इसी तरह जायका मोटर्स सिविल लाइंस के खिलाफ कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई करते हुए बीस हजार रुपये का जुर्माना वसूला। नेहरू नगर जोन के अंतर्गत जीआरके कॉन्वेंट आराधना नगर में कार्रवाई करते हुए पच्चीस हजार रुपये का जुर्माना वसूला। इसी तरह आसीनगर जोन के अंतर्गत पावर ग्रिड चौक में जगत सेलिब्रेशन लॉन के खिलाफ कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई करते हुए दस हजार रुपये का जुर्माना वसूला गया। इसी तरह मंगलवारी जोन के अंतर्गत बर्डे डेवलपर्स गोदनी रोड झिंगाबाई टाकली में कार्रवाई करते हुए दस हजार रुपये का जुर्माना वसूल किया गया। प्रतिबंधित प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल करने वाले दुकान प्रतिष्ठानों के खिलाफ मनपा ने कार्रवाई अधिक कठोर कर दी है। महाराष्ट्र सरकार द्वारा प्रतिबंधित किए जाने पर भी बड़े पैमाने पर प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल किया जा रहा है। अतः मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार उपद्रव खोजी दल ने प्लास्टिक बैग के खिलाफ कार्रवाई तेज कर दी है। मनपा आयुक्त के निर्देशानुसार मार्केट दुकान में प्लास्टिक बैग में सामान देने वाले दुकानों पर कार्रवाई की जाएगी।
तो nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।